subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएँ लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज का ये video disease and their treatment series का वीडियो है, जिसमें हम बीमारी के बारे में, उसके लक्षणों के कारणों के बारे में तथा डॉक्टर द्वारा क्या उस बीमारी में इलाज दिया जाता है इसके बारे में हम जानते हैं। आज के इस वीडियो में जिस बीमारी के बारे में हम पूरी डिटेल जान रहे हैं उस बीमारी का नाम है migraine, जिसे हम एक तरफा सिर दर्द भी कहते हैं। इसी बीमारी की पूरी डिटेल हम इस वीडियो में जानेंगे, इसलिए वीडियो को अंत तक देखें जिससे पूरी जानकारी आपको इस बीमारी तथा इसके इलाज के बारे में मिल सके। मैं हूं आपका होस्ट mohit dadhich, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। वीडियो में सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि migraine kya hota hai. Migraine एक प्रकार का सिर दर्द है जिसमें व्यक्ति को तेज सिर दर्द होता है और यह सिर दर्द एक तरफ होगा, या तो दाईं तरफ में या बाईं तरफ में। और ज़्यादातर ये देखा गया कि यह सिर दर्द व्यक्ति को सामने के हिस्से में होता है, जो फ्रंटल लोब हम कहते हैं। और इसके साथ में व्यक्ति की आंख भी दर्द हो सकती है और आंखों में रेडनेस भी हो सकती है। इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में ये एक साइड का पूरा सिर दर्द आगे से पीछे तक होगा और किसी किसी में से पीछे का सिर दर्द होता है। और यह जो migraine है पुरुषों में, महिलाओं में, सभी में देखा गया है। साथ ही 12 साल से ज़्यादा उम्र के जो बच्चे हैं उनमें भी होता है, लेकिन महिलाओं में इसका जो रेशियो सबसे ज़्यादा है, 5 महिलाओं में से एक महिला को migraine की प्रॉब्लम रहती है। अगर यहाँ पे migraine सिर दर्द के लक्षणों की बात करें, क्या क्या इसके लक्षण होते हैं, सिम्टम्स ऑफ migraine, तो जब भी व्यक्ति को migraine सिर दर्द होगा तो जैसा हमने जाना था कि तेज़ व्यक्ति को सिर में दर्द होगा और ये एक तरफ में दर्द होगा और इस समय व्यक्ति को कील चुभने जैसा एहसास होगा। ये सिर दर्द मॉडरेट टू सीवियर हो सकता है, मतलब मध्यम स्तर से बहुत तेज हो सकता है और 30 मिनट से शुरू होकर धीरे धीरे 2 घंटे में बहुत तेज हो जाएगा। इस सिर दर्द का जो ड्यूरेशन होता है 4 घंटे से लगाकर 72 घंटे तक का होता है, मतलब 3 दिन तक ये रेगुलर सिर दर्द होता रहता है। और जब इस व्यक्ति, किसी व्यक्ति को ये सिर दर्द होता है तो व्यक्ति को तेज़ रोशनी तथा तेज़ आवाज़, इन दोनों में गुस्सा आता है, बहुत चिड़चिड़ेपन सा रहता है। किसी किसी व्यक्ति में नोजिया वोमिटिंग हो सकती है और कुछ व्यक्तियों में पेट में गैस बनने जैसी समस्या भी migraine सिर दर्द के कारण हो सकती है। ये कुछ इसके लक्षण हैं। अगर ये सभी समस्याएं आपको है तो आप यह कह सकते हैं आपको migraine की प्रॉब्लम हो गई है। और यदि हम बात करें migraine होने के क्या-क्या कारण होते हैं, कॉजेज ऑफ migraine, तो जो मुख्य रूप से migraine होने के कारण है उसमें व्यक्ति की दिनचर्या सही नहीं होना, खान-पान का सही नहीं होना, मानसिक स्थिति सही नहीं होना, साथ ही हार्मोनल इम्बैलेंस होना, ये कुछ कारण है जिस कारण से migraine की समस्या होती है। उसको थोड़ा डिटेल में हम जान लेते हैं। दिनचर्या सही नहीं होना मतलब व्यक्ति प्रॉपर रूप से नींद नहीं ले, कम नींद ले या ज़्यादा समय तक वो टीवी देखे, मोबाइल का प्रयोग करे या लैपटॉप का प्रयोग करे, इस तरह से शेड्यूल होने पर यह migraine की समस्या हो सकती है। साथ ही खान-पान का सही नहीं होना मतलब लंबे समय तक भूखे रहना, सुबह का जो नाश्ता है काफ़ी देर बाद करना, कई बार मील को स्किप कर देना, व्रत या उपवास रखना, इस तरह से अगर खाने में आप डिस्टर्बेंस रखेंगे तो आपको migraine की समस्या हो सकती है। मानसिक स्थिति जैसे एंजाइटी रहना, किसी को डिप्रेशन होना, स्ट्रेस बहुत ज़्यादा लेना, स्ट्रेस का मैनेजमेंट नहीं कर पाना, इसके अलावा अननेसेसरी ब्रेन पे दबाव देना, इस कारण से भी migraine की समस्या होती है। और महिलाओं में यह देखा गया है कि हार्मोनल चेंजेस होने पर या हार्मोनल इम्बैलेंस होने पर यह समस्या होती है, जो ज़्यादातर पीरियड्स के दौरान होती है। और इसी कारण से महिलाओं में पीरियड्स के दो दिन पहले से लगाकर पीरियड के तीन दिन बाद तक ये migraine सिरदर्द की समस्या देखी गई है। और 12 वर्ष से ज़्यादा उम्र के जो बच्चे हैं उनमें ज़्यादातर पढ़ाई का अननेसेसरी स्ट्रेस लेने पर, जो डिवाइसेस है इनको बहुत ज़्यादा प्रयोग लेने पर इसका सिरदर्द देखा गया है। ये कुछ मोस्ट कॉमन कारण थे जिस कारण से व्यक्ति को migraine की समस्या होती है। और जब व्यक्ति को migraine की समस्या होती है वह डॉक्टर के पास बताने जाते हैं तो क्या ट्रीटमेंट उन्हें दिया जाता है उसके बारे में हम जान लेते हैं। सामान्यतः जिन जिन डॉक्टर को बताते हैं पहले उसके बारे में बता देता हूँ। फिजिशियन डॉक्टर को, साइकेट्रिक डॉक्टर को तथा न्यूरो फिजिशियन डॉक्टर, इन तीनों को बताया जाता है जो migraine की समस्या होती है। और ये जो डॉक्टर दवा देते हैं उसको हम जान लेते हैं। migraine के ट्रीटमेंट को दो अलग अलग भागों में बांटा गया है। पहला भाग है जिसमें व्यक्ति के जो migraine का सिर दर्द है उसको तुरंत ही रोका जाता है, इंस्टेंट रिलीफ के लिए उसको कुछ medicine दी जाती है। और दूसरा जो पार्ट है उसको प्रोफाइलेक्सिस, मतलब आगे migraine का सिर दर्द व्यक्ति का नहीं हो उसके बचाव के लिए ट्रीटमेंट दिया जाता है। तो पहले हम जान लेते हैं जब बहुत तेज दर्द होता है उसको इंस्टेंट क्या दवा दी जाती है, तो उसमें अलग अलग दवा देने के लिए तीन से चार दवा है, जिसमें सबसे प्रमुख नेक्स्ट डोम टेबलेट है जो दवा की ब्रांड नेम है। इसमें डोमपेरिडोन तथा नेप्रोक्सेन ये दोनों ही दवाइयाँ होती है। इसके अलावा दूसरी दवा है ग्रेनिल, जिसमें डोमपेरिडोन तथा पैरासीटामोल होता है। ये दोनों दवाओं में से कोई भी एक दवा डॉक्टर अपने चॉइस के अकॉर्डिंग व्यक्ति को देता है, जिसे दिन में दो बार या दिन में तीन बार खाने के बाद लेने की सलाह दी जाती है। और इसमें डोमपेरिडोन ने अगर खाने के पहले ले तो भी कोई समस्या नहीं है। इस टेबलेट को लेने पर व्यक्ति का जो सिर दर्द है एक बार कम हो जाता है। अगर इन दोनों टेबलेट लेने पर भी सिर दर्द नहीं हो तो एक और टेबलेट है जो दी जाती है जिसका ब्रांड नेम है हेडसेट टेबलेट, जिसमें सुमाट्रिप्टान तथा नेप्रोक्सेन ये दोनों ही दवाइयाँ होती है। और यह काफ़ी महंगी टेबलेट है, बहुत ज़्यादा आवश्यकता होने पर इसे लिया जाता है और एक टेबलेट पे काफ़ी अच्छा असर मिल जाता है। इस तरह से पहला ट्रीटमेंट दिया जाता है सिर दर्द को कम करने के लिए। उसके बाद जो दूसरा प्रोफाइलेक्सिस ट्रीटमेंट है उसमें कई अलग अलग दवाएं दी जाती है। मोस्ट कॉमनली जो यूज़ ली जाती है उसके बारे में बता दूं, ज़्यादातर जो प्रोफाइलेक्सिस ट्रीटमेंट में टेबलेट दी जाती है उसमें propranolol tablet, flunarizine tablet, sertraline tablet या एमिट्रिप्टिलिन यह टेबलेट्स दी जाती है। जब प्रोप्रानोलोल टेबलेट दी जाती है तो इसे सुबह एक लेने की सलाह दी जाती है। यह 10 मिलीग्राम से लगाकर 40 मिलीग्राम तक हो सकती है, जो पेशेंट की नीड के अकॉर्डिंग है, कितना पुराना उसको migraine की प्रॉब्लम है। और इसी तरह से जो फ्लूनारिजिन है इसके भी जो 5 मिलीग्राम या 10 मिलीग्राम दोनों में से जो डोज है, जो स्ट्रेंथ है, वो मरीज की नीड के अकॉर्डिंग दी जाती है। लेकिन जब ये दी जाएगी तो फ्लूनारिजिन टेबलेट को तो रात को सोते समय लेना होता है और प्रोप्रानोलोल टेबलेट को सुबह के समय लेना होता है। और ज़्यादा सिरदर्द होने पर प्रोप्रानोलोल टेबलेट सुबह एक और साथ में फ्लूनारिजिन के साथ में भी एक दी जाती है।
इसके अलावा अगर प्रोप्रानोलोल नहीं दें तो सर्ट्रालीन टेबलेट 50 मिलीग्राम की रात को सोते समय एक दी जा सकती है, या एमिट्रिप्टिलिन टेबलेट 25 मिलीग्राम की या 10 मिलीग्राम की मरीज के अकॉर्डिंग रात को सोते समय दी जा सकती है। इस तरह से जो प्रोफाइलेक्सिस ट्रीटमेंट है मरीज को दिया जाता है और यह ट्रीटमेंट एक महीने, दो महीने या ज़्यादा आवश्यकता हो तो तीन से चार महीने तक भी दिया जाता है और उसे धीरे धीरे ग्रेजुअली डिक्रीज करके बंद किया जाता है। और इसके दरमियान यदि व्यक्ति को migraine का सिर दर्द आएगा, एपिसोड आए हेडेक का, तो उस समय ये जो पेन किलर हमने बात की थी, नेक्सडोम टेबलेट, ग्रेनिल टेबलेट या ज़्यादा सिर दर्द हो तो हेडसेट टेबलेट, यह दी जाती है जिससे कि इंस्टेंट उनको एक बार सिर दर्द से निजात दी जा सके। और जब व्यक्ति तीन से चार महीने कंप्लीट इसका ट्रीटमेंट ले लेता है तो उसका migraine का सिर दर्द हमेशा के लिए ठीक हो जाता है। तो इस तरह से डॉक्टर द्वारा migraine के ट्रीटमेंट में ये दवाइयाँ दी जाती है और migraine का ट्रीटमेंट किया जाता है। तो दोस्तों, ये संपूर्ण जानकारी थी migraine सिर दर्द के बारे में। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आप तक पहुंची होगी, वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को यहीं खत्म करता हूँ, मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।